थोड़ी थोड़ी सर्दी पड़ने लगी और गर्मा गर्म Dal Dhokli खाएंगे तो बहुत मज़ा आ जाएगा। तो चलिए तैयारी करते हैं। यहाँ पे हमने एक कप तूर दाल यानी कि अरहर दाल को भिगो के रख दिया है एंड प्रेशर कुकर में हमने दाल डालकर उसमें ऐड किया है तीन कप पानी, यानी कि एक कप दाल है तो तीन कप पानी है। साथ में ऐड करेंगे हल्दी powder and salt to taste. तीन सीटी में मैंने इस दाल को पका लिया है। उसके बाद में देखिए कितनी अच्छे से पक गई है, थोड़ी खड़ी खड़ी है, एकदम परफेक्ट है। अगर आप चाहते हैं बिल्कुल घुटी हुई दाल तो आप हैंड ब्लेंडर से या फिर रई से इसे मथ भी सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा एकदम टेक्सचर अच्छा आ जाएगा। दाल बॉईल हो गई है, अब करते हैं ढोकली बनाने की तैयारी। यहाँ पे हमने एक कप आटा लिया है, वन फोर्थ कप बेसन, लिटिल बिट ऑफ हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, अजवाइन, हींग एंड थोड़ा सा सॉल्ट। इसे मिक्स करके इसमें ऐड करेंगे two teaspoon of oil and थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमने इसे एक मीडियम सॉफ्ट डो में गूंद लेना है, यानी कि जैसा हम पराठा या रोटी के लिए आटा गूंदते हैं एकदम वही वाला। इसको हमने रेस्ट देना है फॉर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स। उसके बाद में हम तैयारी करेंगे ढोकली बनाने की। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा पेड़ा ले लिया है, उसे कोट कर लिया है सूखे आटे में। अब हमने इसे रोल आउट कर लेना है। रोल कितना करना है, जितना आप रोटी बनाते हैं ना वही। अगर आप बहुत ज़्यादा पतली रोटी बनाते हैं तो थोड़ा सा मोटा रखिएगा, लाइक जितना हम पराठा बेलते हैं ना उतना ही समथिंग। देखिए इस तरह। उसके बाद में आप चाहें तो डायमंड शेप कर सकते हैं, स्क्वायर शेप कर सकते हैं, रेक्टेंगल भी कर सकते हैं, जो आपकी मर्जी हो वैसे भी बना सकते हो। उसके बाद में आपने इसे रेडी कर लेना है। तो ढोकली तैयार हो गई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और तैयारी करते हैं दाल में तड़का लगाने की। कढ़ाई में गरम कर लेना है थोड़ा सा घी, उसमें ऐड करेंगे जीरा, राई, दालचीनी और थोड़ा सा लौंग। चटक जाए मसाले, उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हींग और one teaspoon of red chilli powder. उसके बाद हमने ऐड करना है दो फाइनली चॉप टमाटर और साथ ही अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। अच्छे से मैशी होने तक हमें इसे पकाना है। फिर ऐड करेंगे one teaspoon of salt and add कर रहे हैं जिलीज गरम मसाला, जिससे कि स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऐड करेंगे इसमें अपनी बॉईल की हुई दाल और साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ पानी, लगभग दो या ढाई कप, क्योंकि पानी अगर ज़्यादा भी हो जाता है आपसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, दाल गाढ़ी हो जाएगी अपने आप, क्योंकि तूर दाल है और साथ ही हम ढोकली डालेंगे तो आटे की वजह से और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब यहाँ पे मैंने ऐड किया है वन टीस्पून ऑफ गुड़ एंड साथ ही हाफ कप ऑफ इमली का पानी। अगर आप इमली पल्प यूज़ कर रहे हो तो वन टीस्पून लगभग ऐड करिएगा और बाद में आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने लगभग वन टीस्पून और गुड़ और थोड़ा सा इमली का पल्प ऐड किया था। दाल को हमें अच्छे से बॉईल करना है एंड बॉइलिंग स्टेज पे ही हम ऐड करेंगे अपनी ढोकली एंड इसे अब हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि जो ढोकली है ना अपने आप ऊपर तैरने लगेगी दाल पर एंड दाल भी गाढ़ी हो जाएगी, ढोकली का साइज़ भी थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा एंड that's it. थोड़ा सा आप चाहें तो और इसे थोड़ा गाढ़ा होने तक पका सकते हो। आप चाहें तो प्याज और थोड़ा सा चॉप किया हुआ टमाटर, हरी मिर्च के साथ भी इसे सर्व कर सकते हो। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा, Instagram पे फॉलो। Bye bye.